नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और देखिएगा आपकी हथेली में जो ये इंडेक्स की फिंगर है उसके नीचे का जो ये भाग है इसको जुपिटर का माउंट कहते हैं। ये देवगुरु बृहस्पति हैं और हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। यहाँ पे बड़े सुंदर दिखाई दे रहे हैं। ये जगह उभरी हुई है, सुंदर है, पुष्ट है, अच्छी खासी है, किसी प्रकार की कोई कमी इस पर्वत पर नहीं दिखाई दे रही है, इस जगह पे नहीं दिखाई दे रही है। दूसरी बात देखिएगा, ये आपका जो थंब है, अंगूठा, उसके नीचे का जो ये भाग है इसको हम वीनस का माउंट कहते हैं। ये शुक्राचार्य जी हैं और हमारी हथेली में बैठने वाले सेकंड आचार्य हैं, द्वितीय आचार्य हैं और ये दैत्यों के गुरु हैं, लेकिन उनके साथ-साथ ये भगवान शंकर के शिष्य हैं। ये बहुत स्ट्रोंग है आपका, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं क्या है कि ये जगह भी उभरी हुई है, सुंदर स्थिति में है, बहुत खूबसूरत हथेली में दिखाई दे रही है। जो जो मैंने मार्क की है दोनों जगह, आप अगर देखेंगे तो ये दोनों, ये और ये सुंदर और पुष्ट दिखाई दे रहे हैं, बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं और बली है, अच्छा प्रभाव आपके जीवन पे दे रहे हैं। देखिएगा, चाहे आप महिला हो या पुरुष हो, आपकी हथेली में देवगुरु बृहस्पति जुपिटर का माउंट और दैत्य गुरु शुक्र वीनस का माउंट, दोनों बहुत अच्छे हों, इसी प्रकार से हों, तो ऐसे लोगों का चेहरा देखकर ही कोई भी उनकी तरफ आकर्षित हो जाता है। ऐसी उनकी पर्सनालिटी रहता है, ऐसा उनका व्यक्तित्व रहता है। मुस्कान जबरदस्त रहेगी, औरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाला व्यक्तित्व रहेगा, ऐसी आपकी पर्सनालिटी रहेगी कि कोई भी आपका चेहरा देखकर, कहीं ना कहीं आपका व्यक्तित्व देखकर आपकी तरफ आकर्षित हो जाएगा। इस प्रकार का जो है आपका व्यक्तित्व, आपकी पर्सनालिटी अपनी जीवन काल में रहेगी। किसके कारण? देवगुरु बृहस्पति और शुक्र, शुक्राचार्य जी के कारण। और इसके साथ साथ देखिएगा, जब हथेली में देवगुरु बृहस्पति और दैत्य गुरु शुक्राचार्य बलाबल की अवस्था में हो, जैसे आपका है, और हथेली की रंगत भी इसी प्रकार से हो, तो ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं गुला, जिसको हम कहते हैं प्रेमी होता है।
प्रेम करने वाला होता है, उसके अंदर कहीं ना कहीं चीजें सार्थक होती हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रेमी होंगे, प्रेम करने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा। जो क्रूरता है, निष्ठुरता है या किसी प्रकार का खड़ूसपन है वो आपके अंदर नहीं रहेगा। बहुत सुंदर चीजें दोनों गुरु अच्छे फल दे रहे हैं जीवन काल में। उसके अलावा देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा समझने की कोशिश करेगा। और एक बात बता दूं मैं, आपने जो भी सवाल किए हैं ना, उन सवालों को मैं बताऊंगा नहीं, केवल उनके आंसर देने की कोशिश करूंगा। मानी उत्तर पूरी तरह से आपको दे दूंगा, आप खुद समझ लीजिएगा। एक एक आंसर का मैं क्वेश्चन का आंसर दे दूंगा। जब भी इंडेक्स फिंगर का नीचे वाला भाग इस प्रकार से शनि की तरफ झुकता है ना, दौड़ लगाता है ना, तो जितना ज़्यादा ये झुकता है उतनी देर में शादी होने की संभावना को ही दिखाता है। यहाँ पे जो चीज़ दिखाई दे रही है, अगर अभी शादी नहीं हुई है तो 26वें वर्ष से लेके 28वें वर्ष के बीच सुंदर योग बन रहे हैं, बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर आप लोग कोशिश करें, कोशिश नहीं करेंगे तो नहीं, क्योंकि आप नहीं चाहेंगे तो कितना भी बड़ा योग बन रहा हो शादी नहीं होगी, क्योंकि आप नहीं चाहेंगे। लेकिन अगर आप कोशिश करते हैं, आप चाहते हैं शादी हो जाए, तो 26वें वर्ष से लेके 28वें वर्ष के बीच बहुत सुंदर योग बन रहा है और कहीं ना कहीं आपकी शादी हो जाएगी। अब इसमें सवाल आता है कि लव मैरिज होगा या अरेंज मैरिज होगी, ठीक है ना। देखिएगा इसमें 50-50 चांस है। लव मैरिज के भी 2-3 चांस यहाँ पे अच्छे दिखाई दे रहे हैं और अरेंज मैरिज के दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले देखते हैं शुक्र का पर्वत, ये प्रेम को दिखाता है, हमारे जीवन में आकर्षण को दिखाता है। और कहीं ना कहीं शुक्र अगर मजबूत हो तो व्यक्ति अगर प्रेम के माया मोह में फंस जाता है तो अपनी मन के करता है। तो शुक्र आपका बहुत अच्छा है। तो कहीं ना कहीं अगर आ, कोई प्रेम विवाह की तरफ हो तो पेरेंट्स को भी समझा सकते हैं, उनकी भी रजामंदी हो जाएगी और कहीं ना कहीं जो है दूसरे पक्ष को भी आप समझा सकते हैं। अगर प्रेम का कोई मामला होगा तो शुक्र के कारण कहीं ना कहीं सफल होगा, ठीक है ना। एक तरफ से वो प्रेम का मामला अरेंज मैरिज की तरह हो जाएगा। दूसरी बात देखिएगा, आपके निम्न मंगल पे एक रेखा उभरती हुई दिखाई दे रही है और निम्न मंगल होता है भूमि का पुत्र। ये आपके पराक्रम को बताता है, आपके जो है एक एनर्जेटिक स्वभाव को बताता है, आपके अंदर के कॉन्फिडेंस को बताता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे शानदार मंगल की रेखा उदयमान स्थिति में है।
ठीक है ना? कहीं ना कहीं आपको अपनी जीवन काल में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा इस रेखा की वजह से, और जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। इससे बड़ी और क्या चीज चाहिए। तीसरी बात है, ये लव मैरिज का बहुत अच्छा सिग्नल होता है। तो यहाँ पे ये चीज कहीं ना कहीं बता रही है कि लव मैरिज कहीं ना कहीं जो है अगर आप करना चाहेंगे तो सफल हो जाएंगे। तीसरी बात, ये लकीर ये भी इंगित कर रही है कि जैसे जैसे ये बलिष्ठ होती जाएगी, सुंदर अवस्था में दिखती जाएगी, वैसी वैसे आपके अंदर अच्छी प्रतिभा और तीव्र बुद्धि का सर्जन होता जाएगा, वो चीजें बढ़ती जाएंगी। आपके अंदर इस रेखा की वजह से सोचने और समझने की शक्ति का में इजाफा होगा और उसका फायदा आपको जीवन काल में मिलेगा। कहीं ना कहीं ऐसा भी व्यक्तित्व उभर कर आएगा कि जीवन में एक बार कोई डिसीजन ले लेते हैं, कोई निर्णय ले लेते हैं तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे और निश्चित रूप से ये आपके व्यक्तित्व को प्रभावित करता है। जैसे जैसे ये रेखा बढ़ेगी, आपका जो पर्सनैलिटी है, आपका जो व्यक्तित्व है, वो अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली भी रहेगा। समाज में आ, अपने लोगों के ऊपर बहुत अच्छा प्रभाव ये देगा। तीसरी बात है, ये मंगल की रेखा अगर होती है तो ऐसे व्यक्ति अपने रिश्तों को बड़ा संभाल के रखना जानता है, ठीक है ना। वो सोचता नहीं है कि फिर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। कहीं ना कहीं चाहे पेरेंट्स हो चाहे भाई बहन हो, ठीक है ना। और आपका तो शुक्र भी बहुत सुंदर है, ये कुटुंब के सुख को दिखाता है। कहीं ना कहीं आप अपनी तरफ से सारे रिलेशन, चाहे वो माँ बाप से हो, चाहे भाई बहन से हो, कुटुंब से हो, अपने परिवार से हो, कहीं ना कहीं आपके रिलेशन आपकी तरफ से बहुत अच्छे रहेंगे और कहीं ना कहीं आपको भी बहुत ज़्यादा धोखा मिलने की संभावना नहीं है, ठीक है ना। तीसरी चीज़ है, ये रेखा बता रही है कि कहीं ना कहीं जीवन में आपको जमीन जायदाद से बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। निश्चित रूप से ऐसे लोगों को मैंने देखा है कि ऐसे लोगों का अपना घर अपने जीवन काल में अपने कमाए हुए पैसों से निश्चित रूप से मिलता है। अचल संपत्ति का लाभ निश्चित रूप से आपको मिलेगा। अब यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारा ये वाला, शादी के बारे में इसने बता दिया है। अब ये शादी के बाद जो है जीवन कैसा रहेगा, ये चीज भी देखनी जरूरी होती है। हथेली में हम बहुत सारी चीज़ों पे नहीं जाएंगे, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। हम एक सुंदर सी चीज़ देखते हैं जो एक सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी अगर करके देख ले, आजमा के देख ले, तो चीज़ें उसकी समझ में आ जाएगा, वो प्रैक्टिकल रूप से चीज़ों को देखेगा।
ये हमारी जो बीच की उंगली है, इसके नीचे का जो स्थान है ये कर्म का स्थान है, भाग्य का स्थान है, क्योंकि ये बताता है कि आपके कर्मों में निहित होता है आपका भाग्य, आपके सोचने में नहीं होता है। आप जिस प्रकार के कर्म करते हैं उसी प्रकार से आपका भाग्य बनता है। शनि है, ये कर्मों को देखता है और उसके अनुसार न्याय करता है। तो ये चीज़ों को यहीं से देखा जाता है। इसके बीचों बीच एक काल्पनिक रेखा अगर खींच ले, बीचों बीच, उसके बाद आप मस्तिष्क रेखा को देखें, न तो टूटी हुई है, न इसमें तिल है, न इसमें किसी राहु रेखा ने प्रभाव डाला हुआ है। सुंदर और स्पष्ट अवस्था में आ रही है। क्या बता रही है कि देखिएगा, शादी के बाद आप लोगों का जीवन काफी उत्तम जाने वाला है, ठीक है ना। अब उसके बाद इस काल्पनिक रेखा के बाद आप जीवन की रेखा को देखिए, ये भी बहुत सुंदर है, न तो छोटी हुई है, न इसमें तिल है, न दाग धब्बा है और न ही इसमें गुणा का कोई चिन्ह है, ठीक। इसका मतलब है कि शादी के बाद आप अपने दाम्पत्य जीवन को अच्छा खासा लीड करेंगे, आपका दाम्पत्य जीवन कहीं ना कहीं सुखद रहेगा, ठीक है। अब दूसरी तीसरी बात देखते हैं। देखिएगा, हमेशा देखना, जब आपका शुक्र सुंदर स्थिति में हो और उसके साथ बृहस्पति अच्छा हो और हृदय की रेखा भी एकदम शानदार स्थिति में हो, तो व्यक्ति की जो लाइफ पार्टनर होता है वो भी समझदार होता है और कहीं ना कहीं चीज़ों को हैंडल करने की क्षमता रखता है और सुंदर भी होता है। अच्छे घराने में ऐसे लोगों की शादी होती है। मैं चीज़ें इस तरह से बोल रहा हूँ, आप लोगों का जो है सवालों के जवाब भी मिल जाए, ठीक। अब इस उंगली की भी बात कर लें हम। आपकी जो मध्यमा है, ये आप देखेंगे कि सुंदर अवस्था में एक जितनी लंबाई इसकी वास्तव में होनी चाहिए थी, जितनी चौड़ाई होनी चाहिए थी, उसी अनुपात में है ये। न तो इन उंगलियों से बहुत बड़ी है और न छोटी है, न इन उंगलियों के बराबर है, एक सामान्य अनुपात में है और सुंदर दिखाई दे रही, बीचों बीच बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही है, आप खुद देखिएगा। और कर्म में बनने वाली उंगली है, तो क्या कह रही है कि निश्चित तौर पे आपकी जो मानसिक क्षमता रहने वाली है उसकी पावर बहुत अच्छी रहेगी। साथ साथ में आपकी जो आध्यात्मिक क्षमता है, अध्यात्म को समझने की जो ताकत है, वो भी आपके अंदर बहुत अच्छी अवस्था में रहेगी। और जो आपका लक है वो भी बहुत अच्छा रहेगा, ये उस चीज़ को दिखाता है। लेकिन स्वाभिमानी होंगे और विवेकीपूर्ण ढंग से जो है अपने जीवन काल में काम करेंगे, विवेकी व्यक्ति होंगे।
इसके साथ साथ केवल अपने स्वार्थ के बारे में नहीं सोचेंगे, बल्कि दूसरों की मदद करने वाले भी रहेंगे, लेकिन बुद्धिमत्ता से काम करेंगे और लक आपका कहीं ना कहीं जीवन में साथ देगा। यहाँ पे आपकी मिडिल की फिंगर बता रही है, ठीक। अब यहाँ पे देखेगा आप, ये आपका जो है कहीं ना कहीं जो है बृहस्पति का माउंट है और आपका बृहस्पति का पर्वत पे आप ध्यान से देखें, इस प्रकार से जो है लकीरें आती हुई दिखाई दे रही हैं। इस प्रकार से यहाँ पे लकीरें आती हुई दिखाई दे रही हैं और यहाँ पे एक इनके बीच में एक त्रिकोण बनता है, एक चतुष्कोण बन रहा है। बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है, पुष्ट बृहस्पति का, और चतुष्कोण बना रहा है। ये बहुत अच्छा है। ऐसे लोग अपने जीवन काल में कुशल प्रशासक होते हैं। साधारण घराने में जन्म लेकर भी अत्यंत उच्च पद तक पहुँचते हैं और अपने ही देश में नहीं बल्कि पूरे संसार में जो है सम्मान पाते हैं। ऐसे वो कार्य करते हैं, ऐसे पद पे ये लोग पहुँचते हैं। अब दूसरा देखिएगा कि इस प्रकार का पद आपको मिलेगा, माने कहीं ना कहीं जो है आप व्यापार से ज़्यादा नौकरी में आपका फायदा है, ठीक है ना। व्यापार करेंगे ठीक रहेगा, लेकिन व्यापार से ज़्यादा नौकरी आपको सुटेबल रहेगी और अच्छा पद आपको अपने जीवन काल में मिलेगा। ये चीज़ ये निश्चित यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब देखिएगा, बृहस्पति का पर्वत शानदार है। अगर बृहस्पति से संबंधित करियर आप चुने तो उसमें ज़्यादा फायदा होगा। बाकी कुछ और ऑप्शन भी जीवन में है, आप किसी भी तरफ जा सकते हैं, लेकिन बृहस्पति पे चतुष्कोण है तो कहीं ना कहीं ये अपने करियर में, अपने क्षेत्र में बहुत उच्च पद तक ले जाएगा। वो क्षेत्र कौन से हैं? शिक्षा का क्षेत्र है, एजुकेशन डिपार्टमेंट कोई भी हो, इंजीनियरिंग है, चिकित्सा है, मैनेजमेंट है, वाणिज्य है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में काम करने की सोचेंगे या काम करेंगे तो आपको बड़ी कामयाबी मिलेगी। यहाँ पे स्पष्ट दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी बात देखेंगे, आपका ये पुष्ट और सुंदर है, <coughs> सॉरी, सुंदर स्थिति में है, पुष्ट स्थिति में है, तो निश्चित ही जो है आने वाले समय में, ठीक है ना, आने वाले समय में निश्चित रूप से अगर हम देखें तो स्वयं तो उन्नति करेंगे, लेकिन जो आपसे मन से जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप कहीं ना कहीं उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे। लेकिन स्वाभिमान की भावना होगी, अपने क्षेत्र में नॉलेजेबल व्यक्तित्व रहेगा, न्याय करने वाला व्यक्तित्व रहेगा और सबसे बड़ी बात है अपनी बातों का निर्वहन करने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा। धार्मिक भावनाएँ भी बृहस्पति की वजह से आपके अंदर बड़ी मात्रा में रहेंगी और कहीं ना कहीं चीज़ों की और जो है उसका नॉलेज आपको अच्छा रहेगा, साथ साथ में आत्मज्ञानी भी रहेंगे। जो गूढ़ ज्ञान है वो भी आपके अंदर रहेगा और गुरु की वजह से, बृहस्पति जी की वजह से निश्चित रूप से अपार मान सम्मान जीवन में मिलेगा। जीवन में बहुत सारा सम्मान मिलेगा, चाहे आप सड़क के किनारे में हो या महलों की ऊंचाई में हो, हर जगह आपको सम्मान की दृष्टि से देखा जाएगा। एक बात ध्यान रखना, जो परेशानियाँ हैं वो सबके जीवन में आती हैं, आपके जीवन में भी आएँगी, लेकिन अनिष्ट नहीं कर पाएँगी। कुछ समय परेशान जरूर कर सकती हैं, लेकिन अनिष्ट नहीं कर पाएँगी। जैसे आई थी वैसे चली भी जाएँगी। किसकी वजह से? बृहस्पति की वजह से। ठीक है ना। अब यहाँ पे कुछ चीजें देखिए। बृहस्पति जो है आपका बहुत सुंदर है। आपका बृहस्पति के अलावा चंद्रमा भी बहुत खूबसूरत है और मस्तिष्क रेखा कहीं ना कहीं इस तरह से है। चंद्रमा धर्म का क्षेत्र है, यात्राएँ यहाँ से देखी जाती हैं और ये मन का कारक है। चंद्रमा आपका कह रहा है कि मानसिक रूप से आप अपने जीवन काल में बहुत मजबूत रहेंगे। आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा जीवन में रहेगा, इसका फायदा मिलेगा। और कहीं ना कहीं जो आपका शरीर का हार्मोनल सिस्टम है वो भी ठीक रहेगा और क्रिएटिविटी आपके अंदर ज़्यादा रहेगी, आप क्रिएटिव रहेंगे। एक बात बहुत खूबसूरत है, आपको अपने जीवन काल में चंद्रमा की वजह से माँ का सुख बहुत अच्छा मिलेगा। आपकी चंद्र हथेली में चंद्रमा बहुत खूबसूरत है, बेहतर स्थिति में है, मजबूत स्थिति में है, सकारात्मक सोच ज़्यादा रहेगी, शांत चित्त व्यक्तित्व भी आने वाले समय में बढ़ेगा और कहीं ना कहीं छल कपट से दूर रहेंगे और जिस चीज़ के बारे में सोचेंगे थोड़ा डीपली सोचने की कोशिश करेंगे और महिलाओं का सहयोग भी आपके जीवन काल में मिलेगा।
जब मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से इसमें आने की कोशिश करती है तो व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं जो है विवेकी होता है। कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति का जो बौद्धिक स्तर है बहुत अच्छा होता है। लंबी और हवाई यात्राओं को व्यक्ति को मौका मिलता है, तो विदेश जाने के योग भी आपकी हथेली में बन रहे हैं। और वही बृहस्पति का चतुष्कोण कह रहा है कि अपने ही देश में नहीं बल्कि पूरे संसार में कहीं ना कहीं सम्मान पाएंगे। ठीक है, चाहे आप कितने भी गरीब घर में पैदा हुए हों, आपकी हथेली में ये दिखाई दे रहा है। अब देखिएगा दूसरा, अंगूठे के नीचे का ये भाग है शुक्र का पर्वत, मैंने पहले भी बोला है, कला के लिए, सौंदर्य के लिए, सुंदरता के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए इसका हथेली में पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी होता है। आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में है, तेजोमय अवस्था में है। आप भी शुक्र की वजह से तेजस्वी रहेंगे। आपका चेहरा भी शुक्र की वजह से बहुत सुंदर रहेगा और जो सुंदर है, सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो आपके अंदर विद्यमान रहेगा। लेकिन हर परिस्थिति को हैंडल करने की क्षमता भी रखेंगे। ठीक है ना? अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। दूसरी बात है कि नई चीज़ों के प्रति रुझान बना रहेगा। नए फैशन के प्रति, नए कपड़ों के प्रति, मार्केट में जो नई चीज़ें आती है, नई टेक्नोलॉजी के प्रति रुझान बना रहेगा। एक लग्जरी लाइफ की तरफ कहीं ना कहीं आकर्षण रहेगा और उसको पाने के लिए प्रयासरत भी रहेंगे और कहीं ना कहीं सफल भी होंगे। ये आपकी जो है शुक्र का पर्वत कहते हैं। इसको बल दे रहा है आपका दोनों मंगल। बहुत शानदार है, ठीक है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा और जीवन में कितनी भी परेशानी में आ जाएं, समस्याओं में आ जाएं, अपने आप को हार नहीं मानेंगे, लगातार लगे रहेंगे, जूझते रहेंगे। कहीं ना कहीं आपका नेचर भी कहीं ना कहीं अलबेला रहेगा। दूसरों की सेवा करना, दूसरों के साथ खड़े होने वाले लोगों में आना, दूसरों की मदद करना, ये चीज़ें भी आपके अंदर रहेगी। और कहीं ना कहीं जो है देखा जाए तो साहस, ऊर्जा, कार्य क्षेत्र में लगे रहने की क्षमता मंगल आपको ज़्यादा प्रोवाइड करेगा और इसका फायदा भी आपको ज़बरदस्त मिलेगा। और उसके साथ एक चीज़ और बहुत अच्छी है, यहाँ पे ये उंगली पूरी तरह से झुक रही है सूर्य की उंगली की तरफ। धन कमाने की ललक भी रहेगी, ज़बरदस्त बनी रहेगी। और इसके साथ साथ देखें तो ये उंगली बिल्कुल पॉइंटेड है, एकदम इसका सिरा जो है यहाँ पे पॉइंटेड है, तो थोड़ा मौका परस्त भी रहेंगे।
किस समय पर कैसे बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा समझदार रहेंगे। और आपके अंडर में जो है काम करने वालों की संख्या भी ठीक ठाक रहेगी, कोई कमी रहेगी तो उसको वो लोग हैंडल कर लेंगे और आपको समस्याओं से आप बच जाएंगे। ये बहुत अच्छी चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है। साथ साथ में देखें तो ये पर्वत भी आपका बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, तन की सुंदरता भी बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये पैकेजिंग का मालिक है, योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाला व्यक्तित्व रहेगा। निश्चित रूप से हर तरह की परिस्थितियों को समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा। एक चीज बहुत खूबसूरत रहेगी, जिस भी कार्य को एक बार प्रारंभ कर देंगे अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, उसको पूरा अवश्य करेंगे और इसका श्रेय भी आपको निश्चित रूप से मिलेगा। उसके अलावा भी मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता हासिल होगी। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है, ये गुण आपके अंदर बुध अच्छी तरह से देता हुआ दिखाई दे रहा है। चाहे नौकरी हो चाहे व्यापार हो, बुध के कारण कहीं ना कहीं जीवन में सफलता जरूर मिलेगी। और ये बहुत सुंदर है, बहुत खूबसूरत है, अपना अच्छा फल देगा। कहीं ना कहीं जो आर्थिक स्थिति है वो भी बहुत अच्छी रहेगी और सेहत का जो मामला है उसमें भी कहीं ना कहीं अच्छा दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं कुछ और चीज़ों पे जो बहुत ज़रूरी ज़रूरी है। यहाँ पे देखेंगे तो हृदय की रेखा इस तरह से आती हुई और यहाँ पे अंत में इस प्रकार का एक चिन्ह बना रहा है और हृदय रेखा आपकी इंडेक्स की फिंगर आपकी मिडिल फिंगर के बीच में जारी है। इसमें देवगुरु बृहस्पति का और शनि दोनों का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच निरंतर आगे बढ़ने की रहेगी, सकारात्मक ज़्यादा रहेगी और आपकी जो इच्छा है कहीं ना कहीं एक अच्छे स्तर तक, एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी। और इसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े, एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। ये इस पे पड़ने वाला प्रभाव बता रहा है। अब यहाँ पे एक इस प्रकार का साइन बता रहा है, देखिएगा ये व्यक्ति के अंदर रहस्य पैदा करता है, रहस्यमयी विद्याओं की तरफ भी आकर्षित रहेंगे। मानी कि जो रहस्यमयी विद्याएं हैं लेकिन जो समाज के लिए अच्छी हैं उनकी तरफ उसका जो रुझान है वो बढ़ेगा और उसका जो नॉलेज है उसको भी अर्जन करेंगे। दार्शनिक मानी एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व रहेगा। आपके शत्रु कभी भी आपको परास्त नहीं कर पाएंगे, इस बात की खासियत है। मस्तिष्क रेखा मैंने पहले ही बोल दिया, बहुत अच्छा है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहने वाला है।
यहाँ पे देखेंगे ये जीवन की रेखा इस तरह से आती हुई केतु की तरफ जा रही है। एक बात का ध्यान रखना, ये प्रैक्टिकल देखा है मैंने जीवन रेखा, ऐसे लोगों की जो उन्नति होती है, जो ये लोग तरक्की कर पाते हैं, अपने जन्म स्थान में तरक्की नहीं कर पाते हैं। ऐसे लोगों की तरक्की जन्म स्थान से दूर होती है, या तो ये लोग विदेश में चले जाते हैं, वहीं अपना काम धंधा करते हैं, चाहे नौकरी करें चाहे व्यापार करें, लेकिन ये विदेशों में बहुत ज़्यादा तरक्की कर लेते हैं। ये योग जो है विदेश ले जाने का योग बनाता है। या अपने शहर से दूर हो, दूसरे शहर में हो, गांव से दूसरे गांव में हो, कहीं ना कहीं जो है जन्म स्थान से दूर ही तरक्की ऐसे लोगों को होती है। दूसरी बात, ये लोग जीवन में तरक्की तो करते हैं, लेकिन स्वयं के परिश्रम, स्वयं की मेहनत के बल पे श्रेष्ठ सफलता हासिल होती है। तरक्की ये बहुत ऊंचाई की कर लेते हैं, लेकिन उसके पीछे उतार चढ़ाव इनको झेलना पड़ता है। कई बार अस्थिरता का सामना भी ऐसे लोगों को करना पड़ता है जो कुछ भी बनते हैं ज़्यादातर अपने दम पर बनते हैं। ये खूबसूरत चीज़ आपकी हथेली में दिखाई दे रही है, लेकिन कर्म ऐसे करते हैं कि अंत में ऐसे लोगों को मोक्ष की प्राप्ति मिलती है, और यही सबसे खूबसूरत चीज़ हथेली में है। करियर और धन की रेखा इस तरह से निकल करके एकाएक मस्तिष्क रेखा में समाहित हो रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। अगर आप ध्यान से देखें इस तरह से ये यहीं तक जा रही है, आगे नहीं बढ़ पा रही है, और फिर एक हल्की यहाँ से जो है आभास हो रही है। अट्ठाईसवें से लेके पैंतीसवें वर्ष के बीच में करियर और धन के मामले में उतार चढ़ाव ज़्यादा आ सकते हैं। इसके लिए आप पहले से प्रिपेयर रहे। क्या करना पड़ेगा इसके लिए? महालक्ष्मी की पूजा निश्चित रूप से जो ज्योतिष में चीज़ें दी गई है वही आपको अपनानी है। और एक वैज्ञानिक प्रैक्टिकल क्रिया होती है, उसको कहते हैं दिव्य योग ध्यान क्रिया। मैं प्रॉपर तरीके से आपको दूंगा, आप उसको बहुत सुंदर और सरल तरीके से करें, जिससे कहीं ना कहीं जो आपके हाथ की कोशिकाएं हैं जो मन से मिली हुई होती हैं, उनमें कहीं ना कहीं जो है हलचल पैदा हो, एक वाइब्रेशन पैदा हो, और आपके जो शरीर के पांच तत्व हैं, एलिमेंट हैं, वो एक्टिवेट रूप में आ जाएं। आपके शरीर की जो सातों चक्र हैं वो कहीं ना कहीं सुप्त अवस्था में है तो वो उभर कर आ जाएं और रेखाएं पूर्ण रूप में उभरें। महालक्ष्मी की कृपा हो तो जो आपका करियर का क्षेत्र है, जो आपका धन का क्षेत्र है, उसमें वृद्धि हो, वो स्टेबल अवस्था में आए। तो इस रेखा को सुंदर करने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया और आपको महालक्ष्मी की पूजा जरूर करनी है।
ये सबसे पहला आपका उपाय है। ठीक, अब देखिएगा ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, गुरु पर बनने वाली उंगली है। निश्चित रूप से धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा, इसके बारे में हमने बता दिया है। ये उंगली भी पूरी तरह से झुकी हुई है इसकी तरफ, यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में बहुत ज़्यादा विस्तार पाने की इच्छा भी आपके अंदर सूर्य के कारण रहेगी। यहाँ पे अगर देखें इससे बड़ी है तो कहीं ना कहीं सफलता का स्तर को बता रही है कि सफल जरूर होंगे। एक चीज़ है, वर्तमान में सभी उंगलियों का झुकाव बीच की तरफ है। शनि के जो नैसर्गिक नेगेटिव गुण हैं वो भी रहेंगे। ऐसे में जीवन में कई बार दुखी भी होंगे, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी भी रहेगी, लेकिन कितनी रहेगी, कब कब रहेगी, ये डिपेंड करेगा आपके कर्मों के ऊपर। कर्म सही रहेंगे, ईमानदार रहेंगे तो इसका असर कम पड़ेगा, पड़ेगा लेकिन बहुत कम पड़ेगा। अंगूठा एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी रहेगा। मणिबंध यही कह रहा है कि स्वयं के परिश्रम, स्वयं के मेहनत के बल पे ही श्रेष्ठ सफलता को आप हासिल करेंगे। अब ये नहीं बताऊँगा कि बच्चे कितने होंगे, ये जरूर है कि पुत्र योग है, चाहे पुत्री हो पुत्र हो, लेकिन वैज्ञानिक युग है तो इसलिए कानूनी भी और वैसे भी जो है हम ये नहीं बता पाते हैं कि कितना जो है बच्चे होंगे। ये लिखा रहता है हथेली में या कुंडली में, लेकिन वैज्ञानिक युग में इसे बताना ठीक नहीं माना जाता है। तो ये तो जरूर है परिवार का पूरा सुख है, दाम्पत्य जीवन का सुख है, कुटुंब का सुख है, ठीक है ना, लेकिन ये नहीं बता पाएँगे। हाँ, इसके नीचे के भाग के बारे में बता दिया है हमने, ये दोनों बता दिए हैं, चंद्रमा बता दिया है, ये बता दिया। शनि की बात करें, शनि अभी अगर देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभर गया। सुबह उठने में थोड़ा आलस ज़्यादा आ सकता है। सुबह अगर कोई छः बजे उठने को कहो या पाँच बजे उठने को कहो तो थोड़ा कहीं ना कहीं बिस्तर छोड़ने का मन नहीं करेगा, थोड़ा परेशानी महसूस होगी। और यहाँ पे थोड़ा बैठ गया है तो नौकरी से संबंधित जो मामला है उसकी तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। बहुत सरलता से, सहजता से चीज़ें अच्छी नहीं उभरेंगी। कहीं ना कहीं जो नौकरी का विशेषकर मामला है उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है और जांच परख कर चलने की ज़रूरत है।
बहुत जांच परख कर चलने की जरूरत है, तभी जीवन में सफलता ज़्यादा है। ये यहाँ पे दिखा रहा है। आपका सूर्य जो है एकदम जो है बैठा हुआ है, कहीं ना कहीं जितनी आप मेहनत करेंगे, जितना परिश्रम करेंगे, उस हिसाब से उतना क्रेडिट और श्रेय मिलने की संभावना अभी कम है। जो आपके द्वारा प्रयास किया जाएगा वो पूरी तरह से सफलता की स्थिति में पहुंचने में देर लगेगी, कामों में कहीं ना कहीं विलंबता आएगी, कई बार अड़चनों का सामना करना पड़ेगा और कई बार अपने को स्थापित करने के लिए, अपने वर्चस्व को पाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आपका जो सूर्य तत्व है वो कमज़ोर है, तो इसको ठीक करने के लिए कहीं ना कहीं जो है आपको सूर्य की पूजा करनी पड़ेगी। मैं बहुत विधिवत तरीके से आपको दिव्य सूर्य क्रिया भी दूंगा, बाकी आप किस प्रकार से करते हैं ये आपके ऊपर बात होगी। बस आपको दो ही चीज़ करनी है, दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया, वो एक ही होता है ज़्यादातर, और एक महालक्ष्मी की पूजा है। ये दो चीज़ अगर आप करेंगे, बहुत सरल है, दो दो मिनट की है। अगर आप ये कर सकते हैं तो जीवन में आप बहुत उच्च स्तर तक पहुंच जाएंगे और ज़्यादातर आपकी मनोकामना सोचने पर ही पूरी हो जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।